स्वागत है आपके अपनी चैनल stocks Education में। दोस्तों, अगर आज के अपने स्टॉक की बात करें तो इस स्टॉक में काफ़ी भारी आपको गिरावट देखने को मिला है। लगभग 50 परसेंट तक यह कंपनी करेक्ट हो चुका है। तो क्या ऐसे में इस कंपनी को उठाना स्टार्ट कर देना चाहिए? क्योंकि मार्केट तो पूरा क्रैश नहीं हो रहा है, थोड़ा सा करेक्ट हो रहा है। तो क्रैश और करेक्शन में काफ़ी अंतर होता है। ऐसे में बहुत से ऐसे भी स्टॉक हैं जो काफ़ी ज़्यादा क्रैश हो चुके हैं, वो फिफ्टी परसेंट के आसपास तक करेक्ट हो चुके हैं। तो ऐसे में क्या उन शेयर्स को अभी उठाना स्टार्ट कर देना चाहिए? कंप्लीट डिटेल की बात करेंगे, वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी डिटेल मिस न करें। आप देखेंगे आज की जो हमारी स्टॉक है वो है Panacea Biotec लिमिटेड। अगर इस कंपनी की बात करें तो आज यह कंपनी क्लोज हुआ है दो सौ चौंतीस रुपए, पांच परसेंट से ज्यादा का करेक्शन। अगर इस कंपनी के 52 वीक हाई की बात करें तो आप देखेंगे इसका जो हाई बना था चार सौ उनचास रुपए, जो कि 28 मई 2021 को इस कंपनी ने बनाया था। अगर इस कंपनी के आज के डिलीवरी की बात करें तो आप देखेंगे 48% से ज्यादा की डिलीवरी उठाई गई है, यानी कि लोगों ने माल उठाना स्टार्ट कर दिया है इस कंपनी में। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, अगर इस कंपनी के लॉन्ग टर्म के चार्ट में देखेंगे तो आप सबसे पहला जो सपोर्ट लेवल आपको देखने को मिलेगा, यह कंपनी उस लेवल को तोड़कर उसके नीचे आ चुका है। तो ऐसे में जो इस कंपनी का दूसरा सपोर्ट लेवल आपको देखने को मिलेगा वो दो सौ रुपए के पास में देखने को मिलेगा, यानी कि यह कंपनी क्या दो सौ रुपए के पास तक जाएगा, क्योंकि इसका जो हाई है वो चार सौ पचास रुपए के पास का है। इस बात का जरूर ध्यान रखें। दोनों के अगर डिफरेंस आप देखेंगे तो फिफ्टी परसेंट से ज्यादा का करेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा। और ऐसे में यह कंपनी और कितना भी करेक्ट होगा उसकी भी बात करेंगे। देख लेते हैं इस कंपनी का शॉर्ट टर्म का चार्ट क्या कहता है। दोस्तों, अगर इस कंपनी के शॉर्ट टर्म के चार्ट को आप देखोगे तो आपको कुछ ऐसा चार्ट देखने को मिलेगा, यानी कि यह कंपनी जो कि सपोर्ट लेवल तोड़कर उसके नीचे आया हुआ है, तो ऐसे में इस कंपनी का सपोर्ट लेवल और बनता है जहां पे यह कंपनी ऑलरेडी आकर रुका पड़ा है। अगर यह कंपनी सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करता है तो इस कंपनी में अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जिस sector से यह कंपनी बिलोंग करता है अभी वह पूरा का पूरा sector करेक्ट हो रहा है, तो ऐसे में उससे रिलेटेड जितने भी स्टॉक हैं वो सारे करेक्ट होंगे। तो आपको पैनिक नहीं करना चाहिए अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए बाई कर रखा है। दोस्तों, अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए बाई कर रखा है तो फिर आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों, ये हमने इसमें वीकली चार्ट लगा रखा है। अगर वीकली चार्ट पे इस कंपनी के सपोर्ट लेवल को देखेंगे तो इस कंपनी का जो सपोर्ट लेवल आपको निकल कर आएगा वो दो सौ रुपए के पास में ही निकल कर आएगा। तो अगर आपको आगे के लिए स्टॉप लॉस लगाना है तो आप दो सौ रुपए पे अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंटिन्यू कर सकते हैं इस कंपनी को। तो अगर आप गिरते मार्केट में स्टॉप लॉस नहीं लगाते तो आपको काफी हैवी लॉस होने के चांसेस होते हैं, इसीलिए अपने लॉस को कम से कम करने के लिए आपको स्टॉप लॉस लगाकर कंटिन्यू करना चाहिए। एक बार अगर यह कंपनी बाउंस बैक करता है तो इस कंपनी में अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। जैसा कि लास्ट टाइम आपने देखा था कि यह कंपनी चार सौ रुपए के भी ऊपर निकल चुका था। तो ऐसे में इस कंपनी को आप बाई करके चल सकते हैं। अगर आपने लॉन्ग टर्म का पर्पस बना रखा है तो आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं, जिसके लिए आपने ऑलरेडी बाई कर रखा है। आपको पैनिक नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अभी प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है तो जाहिर सी बात है कुछ स्टॉक्स करेक्ट होंगे। करेक्शन में आप बाई करके चले तो ज़्यादा बेटर है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.